क्या संथाल से जुड़े इन सवालों का महत्पुन जवाब है आपके पास संथाल एक सवाल संथाल एक सवाल और उसका जवाब सनमको की जवार इंग्डों मतल कुमार मतल सर यूट्पुन चैनल रे सनमको सगुन दरम बिरा आज में लेके आया हूँ आपके लिए कुछ महत्पुन सवाल संथाल एक सवाल के नाम से ये विडियो है और लेके आया हूँ आपके लिए महत्पुन सवाल देखते इन सवालों का जवाब कौन बहतरीन और अच्छा तरीके से देता है अगर आप एक संथाल है तो आपको इन सभी सवाल का जवाब जरूर पता होगा दोस्तों हो सकता नहीं पता हो तो आप जिसको पता इस वीडियो को वहाँ सेर करे और इस सवाल का जवाब ढूरने की कोशिस जरूर करे क्योंकि संथाल एक सवाल तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहला सवाल संथाल आखिर क्यों परसीद है संथाल इतना फेमस क्यों है क्या ऐसा कारण है जिसके वज़े से संथाल परसीद है पहला सवाल संथाल परसीद क्यों है देखते हैं आप में से किसको इस सवाल का सही जवाब पता है और कौन सबसे पहले कमेंड में सही जवा संथाल क्यों परसीद है पहला सवाल दूसरा सवाल संथाल में कितने प्रकार के बिभा होते हैं और इन में से सबसे सरवच बिभा कौन सा है उसका नाम जरूर बताए यानि जो सबसे बेस्ट होता है कितने प्रकार के बिभा होते हैं और इन में से सबसे बेस्ट कौन सा होता है क्या सबी बेस्ट है या इन में से कोई ऐसा है जो बेस्ट है दूसरा सवाल आपका दोस्तों तीसरा सवाल है आपका कि संथाल जारकंड अगर आप जारकंड के निवासी है या नहीं भी है आप संथाल है तो आपको पता होना है जारकंड में कुल कितने संथाल परगना है जारकंड में कुल कितने संथाल परगना है कुल कितने है संथाल प्रगणा चौथा सवाल दोस्तों आपके लिए ये बहुत ही महत्मुन सवाल है संथाल के सबसे बड़े देउता या सबसे बड़े सबसे बड़े देउता कौन थे संथाल के सबसे बड़े देउता कौन थे उनका नाम बताईए दोस्तों संथाल के सबसे पढ़ेते हुता कौन थे और इस वीडियो का आखरी सवाल दोस्तों आप सभी के लिए ये सवाल है कि भारत बर्स में बिस्व या पूरे भारत में संथाली दिवस कब मनाया जाता है उसका तारीक क्या है इस सभी सवालों का जवाब जो भी वीवर्स देंगे उस वीवर्स के लिए कुछ अनोका होगा संथाल एक सवाल इस वीडियो सीरीज को लगतार जारी रखेंगे मैं हर बुदवार को ये सीरीज आपको मिलेगा संथाल एक सवाल जिसमें कुछ सवाल का जवाब आपको देना है और आपको अपने बारे में ही जानकारी को आगे बढ़ाना है सेर करना है ताकि संधाल की जानकारी हर किसी तक पहुँच सके तब फटा फट इन सब इस सवालों का जवाब आप लोग कमेंट में दिजिए ये कमेंट सपेसल होगा और इस कमेंट को ले करके मैं आगे बढ़ूँगा और आप सभी को आपके जनकारी देता जाओंगा और इनमें से किसी एक भाई को कुछ न कुछ प्रुसकार से सम्मालित किया जाएगा क्योंकि उन्हें संधाल के बारे में काफी नौलेज है और वो संधाल को आ ही जाज हारकन जैसल